देखे, क्या समझा, कुछ समझा, पैरे बच्चों, किताबे देखकर भी यही हाल होता है, आपने अपने किताब के इन सफात को देखिए, उस्ताद के बगएर इने समझना मुश्किल है, तो अपने उस्ताद की इज़त कीजिए, यही आज मैं आप से कहना चाहता हूं। एक बच्चा स्कुल से वापस आकर अपने बसता फेकता है, उसके मैं ओ कहता है कि हम में, अब मैं कल से स्कुल नहीं जाओंगा। तो बले, दिचर ने सारी आसान-ासान मिसाले हल कर दी। और मुष्किल मिसाले हमको dal42 दे दी। कुछ ऐसा ही हमारे छटे सबक को तुमा में शायद आप बच्चों को लग रहा हूंगा कि कि यहां पर जो मिसाले दीवी हैं सब हो गया पूरा पूरा हिस्सा आपने आसानी से पढ़ लिए कि बीडियों में लेकिन इसके आखरी सबक में आपको अधरी मालुमाद पको किसी भी अदद का जजरल्मुर मालुम करने के लिए दिया गया है लेकिन वो जजरल्मुर्ब्र अजज़ा जर्ब्र के तरीके से नहीं है अज़ाई जर्भी के तरीके से जदूल मुरब्बा किस तरह मालूम करते हैं हमने इससे पहले की वीडियो में देखें लेकिन इस वीडियो में अब हम यह देखेंगे कि किसी अदत का जदूल मुरब्बा तक्सिम के तरीके से कैसे मालूम करते हैं तो चलिए देख्ते हैं हमें सबसे पहले एक से 10 तक के आधा गर उनके मुरूब या को मुरब्भा 9, 4 का मुरब्भा 16, 5 का मुरब्भा 25, 6 का मुरब्भा 34, 7 का मुरब्भा 49, 8 का मुरब्भा 64, 9 का मुरब्भा 18, 10 का मुरब्भा 100, यह मुरब्भे हमको याद होना जरूरी है, यह मुरब्भे याद होने के बाद या यह हमारे सामने होने के बाद ही, हम आसानी स इस मिसाल को हल कर सकते हैं अब हमारे सामने जो मिसाल दीवी है वो देखेंगे 9801 का तक्सिम के तरीके से जज़ुल मुरब्बा मालूम किजिए इसके लिए हम सबसे पहले करेंगे कि जिस अदद का हमें जज़ुल मुरब्बा मालूम करना हो वो अदद यहां लिखने के बाद उसकी दो-दो आदात की दो-दो करके जोड़िया बना देए जैसे यहां एकाई तरफ से एकाई दाई की एक जोड़ी और 100,000 की एक जोड़ी इस तरह से हमने दो-दो की जोड़िया बना दिए सबसे पहले हम एक जोड़ी लेंगे यहां पर यह लिए हमने एक जोड़ी 98 अब देखना है कि 98 इन मुरब्बों में 98 किसे करीब है तो आप देखेंगे आप हम यहां पर 9 से हमने इसको दिये थे इसको इनकी जमा कर लेंगे यादिए इसक कना कर लेंगे इसका डू तो कितने 17 अब हम यहां से दूसरी जोड़ी उतारेंगे निचे पूरी के पुरी सिफ शीफर ने उतारेंगी ये एक ये उतारेंगे उसके साथ अब हमारा जो अदत हो गया वो 1701 यानि 1701 हो गया अब इस गया को हमें तक्सिम करना सकता है तो नो के कई में आ सकता है या के काइन अगर लिखे तो अम देखेए कि यह 18 में अगर मैं यह अगर मैं नहों लिखते है और इसी नो से इसको ज़रू देते हैं तो जवाब किया था है और इसको 9 से दर्बत दिये तो जवाब आएंगा 1701 इसलिए हम यहां इसको 9 का हिस्सा बैठा यहां पर लिखेंगे 9 और इन दोनों का जो हासिले दर्बा आया 17 यहां लिखेंगे 1701 अब 1701 में से 1701 चले गए यहां पर हमारे पास बचा सिफर यह इसका जवाब कुछ भी हो हम परत में इस से लिखेंगे कि जज़र 9801 बराबर 99 यह मिसाल से हम आसानी से समझ गये नई समझे तो दूसरी मिसाल देखते हैं 19321 इसको अल करेंगे हम इसकी जोड़िया बना देंगे पहले एक और दू की जोड़ी एक अकिला इसको अकिला रहने देंगे पहले सबसे पहल अब यहां पर अइसा कौन सा अधर जिससे जर्ब यहां लिखने के बाद उसे अधर से अगर उसको दर्ब दिये जाए तो जवाब 93 यह उससे कम आए नाट और एक नौ यह चार से देते हैं तो ज्यादा हो जाता है तो हम यहां क्या करेंगे कि इसको तीन से जर्ब देंगे कि दिखी दर हम इसको देंगे तीन से दर्ब लिखेंगे तीन और तीन से दर्ब देकर देखेंगे कि तेविस तिया कितने आते हैं तीन तीन नौ और तीन दूनी छे आए उनहत्तर यहां लिखेंगे हम 3 के 3, यहां लिखेंगे 79, अब यह इसमें से तफ्रिक कर लेंगे, फिर 7, 9, 7 बच्चे 2, अब यहां हम दूसरी जोड़ी उतारेंगे, पूरी के पूरी, यहां इनकी जमा कर लेंगे, 3 नर 3, 6 और 2 के 2, यहां दूसरी जोड़ी उतारें हमने 21, इसको कोशिश कीजिए, यहां पर हमें ऐसा अदत लिखना है, कि जिसका जवाजब, जिसका जर्व करने के बाद, उस यह नहीं करने लिदा, जवाजब यहां आना चाहिए, अब हम देखते हैं कि यहाँ पर हम अगर इसको आसाने से समझने के लिए इस बात पर ध्यान देंगे कि एकाई पर क्या है देखेंगें एकाई में हमको दोई अदद मिलते हैं जिसकी एकाई में एक है वो है एक और नव तो हम देखेंगें यहाँ पर अगर हमने नव लिखे तो नव से दो सिक छे नव जर्ब नव नव नाम एक एसी काई हासिल के आए आठ नव चक्के चौपन और आठ वासट अच्छे नव दून एठरा और छे चोववेस हमारा जवाब आ गया तो यहां हम क्या करेंगे कि इसको नव का भाग बैठेंगा यहां लिखेंगें नव यहां नुव में नुव और इनका जो हसिले जर्ब आया इनका जो हसिले जर्ब आया हो यहां लिखेंगे सूट इसका मतलबी हुआ कि जज़र 170321 बराबर एकसो उनतालीष झाल झाल झाल